जी हाँ नमस्कार दोस्तों मेरे नाम है नवीन और आप देख रहे हैं टेक्निकल गवर्मेंट जोब स्टडी ओफिशल यूट्यूब चैनल दोस्तों गर आप SBI बेंक में नोकरी पाना चाते हैं सरकारी नोकरी पाना चाते हैं वो भी SBI बेंक के अंदर तो यह online forum है जो कि SBI का है और इस भरती के लिए कौन-कौन से candidates अपलाई कर सकते हैं selection का process क्या होगा salary कितनी मिल रही है आप इदन केसे करना है कब से कब तक आप अपलाई कर सकते हैं यह सारी जानकर यह आपको देंगे बस वीडियो को एंट तक जरू दिएगा और वीडियो को लाइक करने में कंजूसी बिलकुल भी मत कीजेगा जदा से अदा वीडियो को लाइक कीजेगा और अपने सबी दोस्तों के साथ शेयर कीजेगा और रोज़ना गवर्मेंट जोब की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हमारे official YouTube चैनल Technical Government Job Study को आज ही सबस्क्राइब करें क्योंकि यहाँ पर आपको रोज़ना नई जौब की अपडेट सबसे पहले दी जाती है तो आप जिसा की देख सकते हैं यहाँ पर आपको रोज़ना पल-पल की नई भरतियों की अपडेट दी जारी है यहाँ पर आप चेक आउट का सकते हैं और नई विकेंसी की जानका इले करके आप अपलाई भी का सकते हैं क्योंकि यहाँ पर आपको अपलाई करने का लिंक भी दिया जाता है तो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में हम बात करने जारे हैं इस BI Bank भरती 2024 के बारे में जिसका नई भरती का नया Official Notification जारी हो चुका है इस भरती के आविदन भी शुरू हो चुके हैं 27 जून 2024 इसकी आविदन की लास डेट है तो दोस्तो 27 जून से पहले आपको अपलाई करना होगा और इस विकींसी की जो आविदन मांगे जारे हैं All India से एप्लिकेशन मांगी जारी है अगर आप इंडिया के किसी भी स्टेट या डिस्टिक में रहते हैं आप सभी के इंडियेट्स मेल और फीमेल अपलाई कर सकते हैं और सबसे अची बात यह है कि यहाँ पर आपकी कोई भी एक्जाम नहीं होने वाली है बिना एक्जाम के विल्कुल सीधी भर्ती यहाँ पर निकाली गई है तो फ्रेंड्स कोई भी आपको एक्जाम देने की जरूत नहीं है बिना एक्जाम के आपको ये चौब मिलने वाली है सिर्फ आपको online forum बनना है अगर आपने forum में कोई भी गलती कर दी तो आपका forum रिजेक्ट हो सकता है तो forum बनने का पूरा process हम आपको बताएंगे बस वीडियो को एंट तक जरू दिएगा और वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें दोस्तों में ज़्यादा स्यादा शेर करें तो दोस्तों SBI बेंक में जो भरती निकाली गई है All India की वेकीन सी है मेल फिमिल सभी के लिए और सालरी आप देते हैं लगबग 70,000 उपे पर मंथ आपको सालरी मिल रही है जो की काफी श्या अंदास दारी है तो चली अपलाई केसे करना है कौनगों सी पोस्ट यहाँ पर जारी की गई है क्वालिफिकिशन क्या है सारी जानकारी आपको देते हैं सीधा ओफिशल वापसाइट के दुरो तो फ्रेंड्स हमारी जो ओफिशल वापसाइट है वो है टिप्स वारिफिक्स वाइजेट यहाँ पर आपको सबसे पहले नई जौब की जानकार दी जाती है आप चाहें तो इसे दोस्तो गूगल में भी टाइप करके सर्च कर सकते हैं तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देसकते हैं हम आ चुके हैं सीदा हमारी ओफिशल वापसाइट पर और आजकी इस वीडियो में हम बात करेंगे स्टेट बेंक ऐइडिया SBI की नई वेकीनसी के बारे में All India के male, female सभी के अप्लाई कर सकते हैं इस job के लिए और selection के process में आप दे सकते हैं जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में बताया साफ साफ यहाँ पर बताया क्या है आपकी shortlisting होगी यानि कि आपकी application जब भी आप अप्लाई करते हैं तो वहाँ पर सभी candidates की application को shortlist किया जाता है अगर उनने form भरते समय कोई भी गलती की है तो उनको reject कर दिया जाएगा उनको interview के लिए नहीं बलाई जाएगा क्योंकि यहाँ पर सिर्फ आपका interview लिया जाएगा कोई भी आपका exam नहीं होगा तो यहाँ पर आपकी application को shortlist किया जाएगा सिर्फ आपको interview के लिए बलाई जाएगा और उसके बाद आपकी document verification होगे महीं salary आप दिसते हैं 48,000 से लगबाग 70,000 रुपे परमत आपको salary मिल रही है महीं job location all India की रहेगी इस vacancy के लिए जो age limit है बाकी SCST के लिए बेकल फ्री है और education qualification में यहाँ पर केवल any graduate pass के इंडियर्ट जो है apply कर सकते हैं चाहे आप arts, commerce, science में जाभी बिटेक किसी भी subject में graduate pass है तो आप apply कर सकते हैं महीं दोस्तों इसकी apply कैसे करने है वो process भी आपको यहाँ पर बताया गया है यहाँ पर आपको just simply click करना है और आपको यहाँ पर click करने के बाद यह form मिलेगा और यहाँ पर आपको अगर आपने apply कर रहा है मतलब account बना रहा है तो आपको register करना है ID password डालके login करके फोर्म को भरके submit करना है print out ने करना है अगर पहली बार apply कर रहे हैं यहाँ पर आपको continue करना है आपको first name confirm करना है middle name confirm करना है last name confirm करना है आपका पुरा नाम आ जाएगा आपके माता जी का नाम mobile number और आपका email ID यह आपको confirm करना है और capture code डालके आपको register करना है उसके बाद आपकी details डालनी है qualification डालनी है अपलोड करने है डोकुमेंट जैसा की photograph और signature अपलोड करने है प्रिव्यू करना है payment करना है form को submit करना है इस प्रकार आपको apply करना है लेकिन apply करने से पहले आप सभी से request है इस notification को check out किजेगा यहाँ पर आपको vacancy के complete जानका इदर रखिए इस टेप आपको बताया क्या है कैसे आपको apply करना है तो कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं और चैनल को subscribe जरू किजएगा thank you so much